हाड नहीं था मतलब मैं थोड़ी सी साड थी कि मेरी जर्णी देखने से पहले ऐसा हुआ बर मैं खुश भी थी क्यूं क्यूंकि अगर ऐसा होने वाला था कि मैं मतलब एलिमिनेट होने वाली थी तो फ्राइडे को नहीं हुआ इसको बिग बॉस ने मतलब फिनाले से दो दिन पहले सोचा के रखते हैं कि मेरा उस गहर मेरा रहना उन्हें अच्छा और ज़रूरी लग रहा था तो इसलिए मैं थीर तो मुझे अच्छा रगा मतलब मुझे यह नहीं कि मैं जब अंदर जा रही थी तो मुझे पाता था जब यही सोच के किया था कि टॉप फ़र में मुझे जाना और मैं जाओंगी ही क्योंकि मुझे मेरी जर्णी देखनी थी एंड तक अट लीस मैं एंड तक रहूंगी बहां पर और वह हुआ तो मुझे पूछा भी गया था बट ऐसा कुछ भी प्लान करके नहीं गए थी मैंने सूचा था कि मां पर जोबर सिच्वेशन आएगी उसकी अकॉर्डिंगी मैं हैंटल करूंगी सारी चीज़े क्योंकि मैं प्लान करके नहीं करती चीज़े सदनली करती हुआ तो लोगों ने बाद में हमारी एक दोस्ती ऐसी ती जो डे वान से एंड तक रही है बीच में बहुत लोगों ने ट्राइ किया कि हम दोनों अलग हो जाएं छोड़ दे एक दूसरे को उनके साथ रहने लग जाएं बहुत बार ऐसा हुआ लेकिन हमको एक दूसरे पर ट्रस्ट था और हमारी सोच कहीं न कहीं मिलती थी और हम टाइम भी हम पर स्पेंड करते थे साथ में भी किस वह घर ऐसा है कि आपके बस नो फोन नो टीवी नथिंग पूरा दिन आपको एक दूसरे के साथ रहना पड़ता है तो उसकी वज़ा से मेरे चार महीने चार दिन में निकल के पता ही नहीं चला और दूसरी बात लोगों ने पहले लोग यह कहते थे कि जब से बात करो या कुछ भी करो तो महीरा बीच में आ जाती है वो बात ही नहीं करने देती है फिर उनको लगा कि यह वाला प्लान तो काम नहीं कर रहा है फिर उन्होंने शुरू किया कि जब भी महीरा से बात करो पारस बीच में आ जाता है हम तो महीरा से बात ही नहीं कर पाते फिर बोलते है पारस गायब हो गया है और दूसरी सरफ यह भी कहते है कि माहिरा पारस की परच्छाई है तो गायब इनसान की परच्छाई कैसे हो सकते है तो उससे फरेक नहीं पड़ता क्योंकि हमारे उपर ब्लेम लगाने जैसा कुछ था नहीं तो मैं स्ट्रॉंग थी मैं टास्क भी बहुत अच्छ से परफॉर्म करती थी और जगडे भी मेरे हो जाते थे मैं तब सब चीजे मैं करती थी मैं थोड़ी तफ थी इसको लोगों ने सोचा चलो ठीक है इस बात का मुद्दा बना के वीक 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 बोलके इस चीज का टैग तो मुझे फरक नहीं पड़ता क्योंकि वहां पर ओ लोगों को बहुत टैग मेले थे चेला, चमजा, काम-चोर, फुस-फुसाना बहुत सारे टैग मेले थे तो मुझे दिलवा दिया कि पारस की बिना मायरा कुछ नहीं है हाँ, डेफिनिटली मैं उसके बिना कुछ नहीं मुझे थे बिना क्योंकि मुझे उसका सपोर्ट चाहिए था अगर वह नहीं होता तो शायद मैं कुछ और तरीक इसे और के साथ होती है और मैं नहीं होती तो शायद वह किसी और के साथ होता काफी नमारा हो अगरा नहीं करते हैं तो शुरू में हम दोनों मैच नहीं करते हैं लग अलग सोचते थे हमारे टास्ट पी अगेंस रहते हैं मेरा फर्स टास्ट पी नहीं किया था तो मुझे तब से ही उन पर गुस्ता आने लग गया था तो मतलब वह चीजे थोड़ी खराब होती गई फिर खराब होते होते जादा हो गई फिर एक वीकेंड पे आया था हमारे बच्चे आये थे जो माहिरा और सिदाद बनके आये थे तब वह मसला लग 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 थे और सिदाद और में लड़ा कम देख रहे तो शिट अच्छा हम क्यूट लगते है लग तो धीरे धीरे उनका बहेवर चेंज हुआ मस्ती करने लग गए मेरे साथ तो मैं भी करने लग गई तो फिर धीरे धीरे तो अच्छा दोस्त बन गया एंड में कि उस घर में मैं को पारस और सिदाद के साथ ही में बैट थी जादा फेर मैं अच्छल में वहाँ पर घर पे ना हमेशे सब ने मुझे नॉमिनेट किया और सब मेरी अगेंस्ट रहया लेक माहरा ये माहरा वो पर मुझे पता है कि सब लोग मुझे दिल से बहुत पसंद करते चाहे वो आसीमू चाहे वो रश्मियो उनके दिल में मेरे लिए प्यार था वो कही न कहीं एक सॉफ्ट कॉनर था जो जगड़े हो जाते थे या फिर कर लेते थे ठीक है तो बट ऐसा कुछ नहीं था कि दिल मैं इतना तो कभी अपनी पूरी 22 साल की उमर में नहीं रोई हूँ जितना में वहार रोई हूँ और इतना मैंने कभी नहीं चिलाया और मुझे भी ऐसा हो रहा था यार मैं कितना चिलाती जाया है अब यह उए देखा नहीं लेकिन थोड़े थोड़े क्लिप्स देखे पर बाहर वालों के लिए कहना बहुत एजी है कि क्यों करते हैं अंदर सिच्वेशन ऐसी हो जाती है कि नहीं समझ में आता है गुसा आपके उपर इतना हावी हो जाता है जब आपको पता कि यह चीज़ गलत है तो बहुत हो जाता है तो फिर काफी सारी शेट्स देखने को मैं कि मैं इतनी लॉयल हूं अपने दोस्तों को लेकर तो अच्छा लगा तो अच्छा लगा काफी कॉंड़ वर्शन मुद्दा भी बन गया है रोगों को बलगता है कि कलर काफी बायस होगे थे क्या चैनल चैनल के आपका क्या ओपिनियन है मुझे नहीं पता कि मुद्दा बन सबसे घुट के देगए थे तो सब भी घुट के देग नहीं अजर में जिसको वोटेज जादे वह जीत गया मैं क्या वनुट्व सी चैनल मुद्दी करें किना अब किसको लगत देड़ता है कि होने हाला ज तो आपड़्ट है बॉट यॉट हमले अगउटू देखे है वह वह अमेजिंग कि बहुत एंटर्टेनिंग होगा और काफी अच्छे कंटेस्टेंस भी आया है उसमे लड़की लड़के तो मजाएगा लोगों को बिग बॉस का घरा है लोग मिस्नी करेंगे चाहे पार लिख्व मायरा जेती लड़की ढूंड़ए तो कुछ टिप्स देना चाहेंगी तिक्नी में लड़की अंदर आई है मैं टिप्स दे दूंगी उनको मिलेंग नहीं अभी क्यों करके अंदर लॉक वाचुकी है मिल जाए उससे मुसे अल्दबेस्ट को चत्तिस आएंगी चत्तिस आएंगी पर मेरे जैसी तो उसके बिगबस भी नहींगी उसके बिगबस भी नहींगी उसके बिगबस भी नहींगी बर मिल जाएंगी अच्छी रड़की आइए काफी यहीं प्यारी मुस्त थे और एक तो शैनास की कॉपी है Hi Baba Ji रड़के भी अच्छी आया सबकुड़र सबकेषा मैं राष्मिया फ्लेटी दिए आप राश्मिया के ऐसे तर्मेश कणाने है फ्लिक्क्ति मैं कुछ पतानि इक frying ड़ै की entertain कि काि लाश्मिया इवकल सब्सक्षा बहुत प्यार दिया है मैं थे तुमना की स्थstar पर बात करने है together मैं यह चाहना चाहूँगे आप लोगोंसे के आप लोग जो भी edit करते हो चीज़े जो भी tag करते हो जो area सम přetоп-दो मुझे दिखता है बहुत अच्छा लगता है बिस इस eating लिए चीज़े करते रहा है क्या कि हम एक support मिलता है कि हम जनके लिए कर रहे हैं वो हमें पसंद कर रहे हैं तो फिर आप दूसे हमारे लिए करते रहो हम जान लगा देंगे आपके लिए करने के लिए थैंक यू सो मुच